Hello friends and dear student, मैं अयूब खान और एक बार आप सभी का sharda sadan group of education के यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत करता हूं। जैसा कि फ्रेंड आपको पिछले वीडियो में मैंने डिटर्मिनेंट की properties और उस पर डिपेंडेंट क्वेश्चन का solution करवाया था। आज हम जो है ये फोर्थ का जो चैप्टर है इसकी जो miscellaneous जो एक्सरसाइज है उसके क्वेश्चंस जो है सोल्व करेंगे। तो लगातार बने रहिए हमारे साथ, हमारे वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें। क्वेश्चन नंबर वन है इसमें prove that the determinant x sine theta cos theta minus sine theta minus x one cos theta one और x is independent independent of theta. आपके पास जो ये डिटर्मिनेंट गिवन है इसका आपको एक्सपेंशन करना है और एक्सपेंशन करने के बाद में इसमें आपको प्रूव करना है कि जो डिटर्मिनेंट है ये इंडिपेंडेंट है ऑफ थीटा से। देखिए क्वेश्चन नंबर वन है, इसमें डिटर्मिनेंट आपको गिवन है x minus sine theta cos theta sine theta minus x और one cos theta and one and x, ये गिवन है। तो इस डिटर्मिनेंट का हमें जो solution करना है उस solution में क्या करोगे डियर फ्रेंड, इस डिटर्मिनेंट का आपको एक्सपेंशन करना है। एक्सपेंशन करने के बाद में इसमें आपको शो करना है कि डिटर्मिनेंट जो है इज इंडिपेंडेंट ऑफ थीटा। तो आप क्या करोगे, on expansion with respect to R one, R one के रेस्पेक्ट में इसका क्या कर रहा हूं, एक्सपेंशन कर रहा हूं। तो एक्सपेंशन क्या होता है डिटर्मिनेंट का, ध्यान दीजिए। एक्स को आप बाहर रखोगे, इसकी रो और कॉलम को डिलीट कर दें, minus x square minus one. फिर सेकंड जो एलिमेंट है आर वन का वो है हमारे पास sine theta इसकी रो और कॉलम को डिलीट करेंगे तो minus x sine theta minus x sine theta और माइनस कोस थीटा। इसके बाद में देखिए डियर फ्रेंड, फिर जो थर्ड एलिमेंट है उसके रेस्पेक्ट में इसका एक्सपेंशन करेंगे, प्लस कोस थीटा, इसकी रो और कॉलम को डिलीट करेंगे, माइनस साइन थीटा, रो और कॉलम को डिलीट किया, इसको इससे मल्टीप्लाई किया माइनस साइन थीटा, और इसको इससे मल्टीप्लाई किया प्लस एक्स कोस थीटा। ये हमने क्या किया, जो आपके पास डिटर्मिनेंट थी उस डिटर्मिनेंट का हमने एक्सपेंशन कर दिया, और एक्सपेंशन करने के बाद इस डिटर्मिनेंट की जो वैल्यू है वो फाइंड करें हम। अब इसको मल्टीप्लाई करें, minus x cube minus x minus minus plus x sine square theta, x sine square theta, फिर minus minus plus sine theta into cos theta, फिर ये plus minus minus sine theta into cos theta, and ये इससे मल्टीप्लाई होगा plus x cos square theta. अब इसमें देखिए एक पॉजिटिव टर्म है फ्रेंड और एक नेगेटिव टर्म आपको गिवन है, ये दोनों जो है कैंसिल हो जाएंगी, और इस टर्म को और इस वाले टर्म को अपन जो है एक साथ शो करेंगे। तो यहां से क्या है हमारे पास minus x cube minus x, इन दोनों से एक्स कॉमन लीजिए तो आपके पास एक ट्रिग्नोमेट्री आइडेंटिटी बनेगी sine square theta plus cos square theta. ठीक है फ्रेंड, अब ये आइडेंटिटी जो होती है इसका वैल्यू क्या होता है ट्रिग्नोमेट्री में, वन होता है। क्या होता है, वन। तो आपके पास क्या आएगा, minus x cube minus x plus x into one, तो माइनस एक्स क्यूब ये माइनस एक्स और प्लस एक्स हो जाएगा, ये इससे कैंसिल, क्या आ गया माइनस एक्स क्यूब। ठीक है ना। So independent independent of theta, clear. अब ये देखो भाई थीटा से इंडिपेंडेंट है, ठीक है, तो यही हमें इसमें प्रूव करना था। आपको डिटर्मिनेंट गिवन था, डिटर्मिनेंट का आपने आर वन के रेस्पेक्ट में क्या किया, एक्सपेंशन किया, एक्सपेंशन करने से कुछ टर्म इसमें कैंसिल हुई और कुछ इसमें ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी जो बनी, और उससे फिर क्या हुआ, हमारा जो solution था वो आ गया माइनस एक्स क्यूब। भाई इसमें एक्स क्यूब एक्स वाले टर्म में है जो क्या है थीटा से इंडिपेंडेंट है, थीटा से इंडिपेंडेंट है, यही आपको प्रूव करना था। जो है इसमें हमें प्रूव करना है, prove that.
डिटर्मिनेंट आपको गिवन है डियर फ्रेंड। फर्स्ट जो कॉलम है वो है ए बी सी, सेकंड जो कॉलम है वो है आपके पास A square B square C square, third column है आपके पास B C C A A B equals to, आपको प्रूव जो करना है वो क्या है डियर फ्रेंड, फर्स्ट कॉलम है वन वन वन, फिर है A square B square C square, ये दिया हुआ ए क्यूब बी क्यूब और सी क्यूब, ये हमें प्रूव करना है। सिंपल सा क्वेश्चन है भाई। इसका जो solution करेंगे हम, इसका जो solution करेंगे तो उसमें क्या करोगे फ्रेंड, आप जो एलएचएस वाला पोर्शन है उसे टेक करेंगे। Now taking LHS, LHS आप टेक करोगे तो क्या आएगा आपके पास में, ध्यान दीजिए, जो डिटर्मिनेंट था A B C, A square B square C square, B C C A A B, ये हमारे पास आ गया कंसेप्ट। तो आपको फ्रेंड्स देखिए यहां पर आप लोग एक आइडिया लगा सकते हो कि आपके पास देखो A square B square C square second column में बन रहा है, थर्ड कॉलम में ए क्यूब बी क्यूब और सी क्यूब बन रहा है। यदि हम इसे ए आर वन जो है आर वन को अपन ए से, are to को आप बी से और आर थ्री को आप सी से मल्टीप्लाई कर दो, तो ये दोनों कॉलम के जो एलिमेंट है वो आप शो कर सकते हो। लेकिन मैंने आपको कल एक क्वेश्चन करवाया था, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, उसमें क्या कहा था कि जब आर वन आर टू और आर थ्री को आप किन से किसी से मल्टीप्लाई कर रहे हो तो डिटर्मिनेंट क्या होगा, वो डिवाइड भी होगा। तो आप यहां लिख सकते हो determinant is divided and multiply by A B C. Determinant is divided and multiplied by A B and C. ये मैंने कंसेप्ट यहां यूज कर लिया। क्या कंसेप्ट यूज किया फ्रेंड, कि जो आपकी डिटर्मिनेंट थी उसको मैंने क्या किया, मल्टीप्लाई कर दिया ए बी सी से और डिवाइड भी कर दिया। अब डिवाइड किया आपने तो वो पोर्शन तो आप बाहर रख लीजिए, एंड जो मल्टीप्लाई किया तो मल्टीप्लाई में किसे कर रहा हूं, आर वन आर टू और आर थ्री को ए बी और सी से मल्टीप्लाई कर रहा हूं। तो यहां क्या आएगा, A square A cube A B C B square B cube A B C C square C cube A B C. ये कंसेप्ट मैंने यूज किया फ्रेंड। अब देखिए आप क्या करोगे नेक्स्ट वाले टर्म जो आपके पास, अब आप जो सी थ्री से A B C common from C three, C three से कॉमन आया तो हमारे पास क्या आया, A B C upon A B C, A square B square C square, ये आ गया। एंड ये आया ए क्यूब बी क्यूब और सी क्यूब। अब थर्ड कॉलम के ऑल एलिमेंट क्या बन गए, वन वन बन गए, वन वन और वन। तो ये देखिए कैंसिल हो जाएगा। कैंसिल होने के बाद में हमारे पास जो हमारे डिटर्मिनेंट आएगी वो क्या है भाई, A square B square C square, A cube B cube and C cube, A cube B cube and C cube, one one और वन। अब देखिए फ्रेंड अब क्या करेंगे, डिटर्मिनेंट की एक प्रॉपर्टी थी, प्रॉपर्टी नंबर सेकंड, उसमें क्या था P2 में कि डिटर्मिनेंट की कोई भी दो या कोई भी दो रो या कॉलम को अपन कन्वर्ट इंटरचेंज करते हैं, इंटरचेंज करेंगे तो डिटर्मिनेंट का जो वैल्यू है वो तो सेम रहेगा, लेकिन डिटर्मिनेंट का साइन चेंज हो जाएगा। तो मैं यहां इंटरचेंज कर रहा हूं, क्या इंटरचेंज कर रहा हूं भाई, मैं यहां पर मैं यहां पर इंटरचेंज कर रहा हूं C2 interchange C3, ठीक है। C2 interchange C3 करोगे तो आपके पास क्या आएगा, नेगेटिव का साइन आ जाएगा, और ये बनेगा हमारे पास A square B square C square, one one one, A cube B cube and C cube. अब नेक्स्ट जो कंसेप्ट है उसमें क्या रहेगा फ्रेंड, अब वापस से आप दो कॉलम को इंटरचेंज करें तो आप क्या किसको इंटरचेंज करोगे, C1 interchange C2, तो क्या आएगा, ये नेगेटिव था और ये भी नेगेटिव आ जाएगा, तो ये आ जाएगा हमारे पास one one one, A square B square C square, A cube B cube and C cube. तो देखो ये हमारे पास क्या आ गया, यहां लिख देना आप by P two, by P two, ठीक है। प्रॉपर्टी जो आपके पास सेकंड थी उस प्रॉपर्टी से हमने इसे यहां शो कर दिया है। तो माइनस माइनस क्या होगा, प्लस, क्या रहेगा one one one, A square B square C square, A cube B cube and C cube. Clear, is equal to क्या आ गया, R H S, hence proved. यही हमें प्रूव करना था, तो ये हमने जो है प्रूव कर दिया इस टाइप से।
प्रॉपर्टी यूज करके आपने इसको प्रूव कर दिया। सो फ्रेंड इसे आप नोट कर लीजिए। ये था आपका कंसेप्ट क्वेश्चन था और क्वेश्चन में आपने क्या किया, एलएचएस टेक किया। एलएचएस टेक करने के बाद में यहां से आपने डिटर्मिनेंट को मल्टीप्लाई कर दिया और डिवाइड कर दिया, किससे, ए बी एंड सी से। फिर आपने क्या किया, कॉमन लिया सी थ्री से ए बी सी, और फिर इसके बाद में आपने क्या किया, दो कॉलम को इंटरचेंज किया। इंटरचेंज करने के बाद में आपका जो प्रूफ वाला पोर्शन वो आ गया। तो नोट कीजिए फ्रेंड इसे। फोर्थ क्वेश्चन में क्या कर रहा है फ्रेंड ये, if A B and C are real number and determinant आपको दिया हुआ है, आपको जो प्रूव करना है वो लिखिए पहले आप, प्रूव that. क्या प्रूव करना है फ्रेंड्स, इसमें आपको प्रूव करवा रहा है ये या शो करवा रहा है A plus B plus C is equal to zero, show that वाला क्वेश्चन है ये। A plus B plus C is equal to zero show करना है और A is equal to B is equal to C ये हमें शो करना है। और गिवन क्या है हमारे पास, गिवन that आपको गिवन है determinant A plus B, B plus C, C plus A, ये फर्स्ट कॉलम इसका। अच्छा बी प्लस सी है पहले, इसमें आपको गिवन है B plus C, C plus A and A plus B, ये गिवन है, ठीक है। फिर दिया हुआ सी प्लस ए, फिर A plus B and B plus C. Third जो कॉलम है उसमें दिया हुआ A plus B, B plus C, C plus A, ये आपको डिटर्मिनेंट के इज इक्वल टू दिया हुआ है और इसके इज इक्वल टू जीरो भी शो कर रखा है इसमें, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, फर्स्ट ऑफ ऑल ध्यान देना, अब यहां आपके पास जो डिटर्मिनेंट है इसमें आपको गिवन जो है उसमें आप क्या करोगे, एक ऑपरेशन यूज करेंगे। क्या यूज करेंगे, एक ऑपरेशन यूज करेंगे, और वो ऑपरेशन कौन सा है, आर वन के लिए। For R one, R one plus R two plus R three. ध्यान देना, ये ऑपरेशन यूज करो तो आप ये आर वन है, ये are to और ये आर थ्री है, ये ये और ये एलिमेंट प्लस होंगे, और फिर ये ये और ये एलिमेंट प्लस होंगे, और फिर थर्ड वाले में ये तीनों एलिमेंट प्लस होंगे। तो आप क्या करोगे, ध्यान दो, B plus C, C plus A, A plus B, इसके after C plus A, A plus B, B plus C, इसके after A plus B plus B plus C plus C plus A. यह आ गया फ्रेंड। और बाकी जो आर टू और आर थ्री वो एज इट आप शो करते हैं, as it C plus A, A plus B, A plus B, B plus C, B plus C, C plus C. तो देखिए अब आर वन में क्या कंसेप्ट बना है, सारे एलिमेंट जो डबल आ रहे हैं, तो आप यहां लिखोगे two into A plus B plus C, यहां क्या लिखोगे two into A plus B plus C, फिर यहां भी two into A plus B plus C. ये हमारे पास आर वन हो गया डियर फ्रेंड। अब आर टू और आर थ्री लिख दीजिए आप, C plus A, A plus B, A plus B, B plus C, B plus C, C plus C. यहां तक किसी को कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए। अब देखिए डियर फ्रेंड हम क्या करेंगे, नेक्स्ट वाली जो टर्म आपके पास, अब यहां से कुछ कॉमन आ रहा है क्या, तो आप यहां शो करोगे two into A plus B plus C common, common from किससे कॉमन आ रहा है, आर वन से। आर वन से कॉमन लेंगे तो ये डिटर्मिनेंट से बाहर से हो जाएगा, क्या आ जाएगा two into A plus B plus C. तो क्या है फ्रेंड हमारे पास one C plus A, A plus B, one A plus B, B plus C, और यहां भी वन हो जाएगा B plus C, C plus C. अब फ्रेंड हमारे पास क्या है, मैंने आपको बताया था कि डिटर्मिनेंट में किसी भी रो या कॉलम में अगर आप कॉलम में आपको टू जीरो शो करने हैं, अगर आप डिटर्मिनेंट का एक्सपेंशन करना चाहते हो तो आप देखिए इसमें डिटर्मिनेंट का एक्सपेंशन करोगे तो आपके पास फर्स्ट वाली जो रो है आर वन, उसमें तीनों एलिमेंट वन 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 है, तो आसानी से आप जीरो शो कर सकते हो। तो आप ऑपरेशन क्या यूज करोगे यहां पर, for C one, C one minus C two and for C two, C two minus C three, ये ऑपरेशन आपने अप्लाई किया। तो ये ऑपरेशन आप अप्लाई करोगे तो क्या आएगा friend, two into A plus B plus C, C one minus C two, one minus one, C plus A, C plus A minus A minus B, A plus B minus B minus C, C two minus C three, one minus one, A plus B minus B minus C, B plus C minus C minus A. C three as it लिखें क्योंकि इसमें आपने कोई भी ऑपरेशन यूज नहीं किया। One, B plus C, C plus A, ये आपने ऑपरेशन यूज कर लिया। कैंसिलेशन वाला पोर्शन कैंसिल कर दीजिए आप, बी टू बी कैंसिल हो गया, यहां से ए टू ए कैंसिल हो गया, और यहां नीचे minus B two plus B cancel, C two C cancel. अब इतना करने के बाद में फ्रेंड आप क्या करोगे, यहां से अब आपके पास देखिए टू जीरो हो गए, तो two into A plus B plus C, आपके पास डिटर्मिनेंट में क्या आया, zero C minus B A minus C, ये लिख दिया। फिर जीरो ए माइनस सी, फिर बी माइनस ए, फिर one B plus C, C plus A, ये आ गया फ्रेंड। अब देखिए डिटर्मिनेंट में क्या आ गया, टू जीरो हो गए। अब टू जीरो होने के बाद में आप इसका आसानी से एक्सपेंशन कर सकते हैं। एक्सपेंस एक्सपेंशन जो इसका आसानी से करो तो आप करोगे ऑन एक्सपेंशन। अब टू जीरो आर वन में सो है या सी वन में, आर वन में, तो on expansion with respect to R one, R one के रेस्पेक्ट में आप इसका एक्सपेंशन करेंगे तो आर वन के रेस्पेक्ट में एक्सपेंशन करोगे तो क्या आएगा, two into A plus B plus C. Expansion करें जीरो माइनस जीरो प्लस वन, इसकी रो और कॉलम को आप डिलीट कर दें, ये इस वन की रो है और ये इसका कॉलम है। क्या है आपके पास, ध्यान देना, रो और कॉलम को डिलीट करोगे तो C minus B into B minus A minus A minus C into, row और कॉलम को डिलीट करोगे तो B minus A, C minus B into B minus A और ए माइनस सी का होल स्क्वायर। ये हमने यहाँ इसका एक्सपेंशन कर लिया। अब एक्सपेंशन करने के बाद में आप इसे सोल्व कर लीजिए, two into A plus B plus C, inside वाले पोर्शन में क्या है हमारे पास, ध्यान दो भाई, मल्टीप्लाई कर लीजिए इसे, one into B C minus A C minus B square minus minus plus A B और माइनस का ये स्क्वायर हो जाएगा ए माइनस सी का होल स्क्वायर, अब सोल्व करो इसे, two into A plus B plus C. अब एक साथ लिख दीजिए इसे, B C minus A C minus B square plus A B. फिर ये आप इसका एक्सपेंशन करोगे तो माइनस का ए स्क्वायर माइनस का सी स्क्वायर प्लस का टू ए सी, ये आ गया। अब टू ए सी में से एक ए सी माइनस हो रहा है कि देखो, देखिए भाई ये रहा टू ए सी और आपके पास ये रहा माइनस का ए सी, तो ये लिख दो बी सी प्लस का ए सी और प्लस का ए बी। इसके बाद में क्या है हमारे पास, ध्यान दीजिए फ्रेंड, माइनस का बी स्क्वायर माइनस का ए स्क्वायर और माइनस का सी स्क्वायर, ये आ रहा है माइनस का बी स्क्वायर माइनस का ए स्क्वायर और माइनस का सी स्क्वायर, ये आ रहा हमारे पास। अब आपके पास जो था बाहर जो टू था, ये जो टू है इसको अंदर मल्टीप्लाई करेंगे, क्या करोगे, इसको अंदर मल्टीप्लाई करेंगे, तो इसको अंदर मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आएगा friend, A plus B plus C, ये अंदर मल्टीप्लाई होगा two B C plus two A C plus two A B minus two B square minus two A square minus two C square minus two C square, ये आ गया फ्रेंड। अब देखिए आपके पास क्या था, A plus B plus C, ये तो बाहर चल रहा है, तो ये आ गया आपके पास two B C plus two A C plus two A B minus का बी स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर लिख दें और माइनस का ए स्क्वायर माइनस का ए स्क्वायर माइनस का सी स्क्वायर माइनस का सी स्क्वायर। अब हमने क्या किया, जो ए स्क्वायर बी स्क्वायर जो आपके पास क्या थे, डबल थे, आपने इसको सिंगल सिंगल में लिख दिया डिवाइड करके। अब डिवाइड करने के बाद में ध्यान दीजिए क्या करोगे, यहां से माइनस कॉमन ले लो, A plus B plus C क्या रहेगा इन साइड में, ध्यान दो। हाँ भाई, अब बी स्क्वायर और सी स्क्वायर वाले पहले लिख दो आप, B square plus C square, या एक काम करो एक बार आप माइनस आप एक साथ कॉमन ले लीजिए, माइनस का टू बी सी माइनस का टू ए सी माइनस का two A B plus B square plus B square plus A square plus A square plus C square plus C square, ये आ गया। तो माइनस का Minus A plus B plus C. अंदर देखो भाई स्क्वायर बनता, होल स्क्वायर किसका बनता, ध्यान दो। देखो माइनस टू बी सी है, ये बी स्क्वायर रहा और ये सी स्क्वायर, तो क्या बनेगा बी माइनस सी का होल स्क्वायर, फिर बनेगा प्लस ए माइनस सी का होल स्क्वायर, फिर बनेगा प्लस ए माइनस बी का होल स्क्वायर। बन गया फ्रेंड, ये हमारे पास होल स्क्वायर बना के नहीं बना बोलो। अब होल स्क्वायर बन गया, बट आपको गिवन क्या था कि डिटर्मिनेंट के इज इक्वल टू क्या चल रहा है भाई, इसके इज इक्वल टू क्या चल रहा है, जीरो चल रहा है। तो आप लिखोगे माइनस ए प्लस बटे बी प्लस सी, और अंदर जो दिया हुआ था वो लिख दीजिए आप बी माइनस सी का whole square plus A minus C का whole square plus A minus B का whole square is equal to zero चल रहा है, ये गिवन था हमें। तो आप क्या करोगे, नेगेटिव साइड भेज दीजिए, तो A plus B plus C into B minus C का whole square plus A minus C का whole square plus A minus B का whole square is equal to zero. तो अब लिखोगे now A plus B plus C is equal to zero आ जाएगा, ये प्रूव हो गया। एक बार इस फैक्टर की कंपेयरिंग अपन जीरो से करेंगे, फिर आप लिखोगे नेक्स्ट बी माइनस सी का whole square plus C A minus C का whole square plus A minus B का होल स्क्वायर बराबर भी जीरो है। तो एक बार आप क्या करोगे, B minus C, B minus C का whole square is equal to zero करोगे तो B minus C is equal to zero और बी इज इक्वल टू क्या आ जाएगा, सी। फिर एक बार आप लिखोगे बेटा ए माइनस सी का whole square is equal to zero करोगे, क्योंकि ये रियल नंबर है, ए बी सी क्या है, रियल नंबर है। A minus C is equal to क्या हो जाएगा, जीरो। तो यहां से ए इज इक्वल टू आप निकालोगे क्या होगा फ्रेंड, सी। फिर इसी टाइप से आप ए माइनस बी का whole square equal to zero है, तो A minus B is equal to zero, A is equal to क्या आ गया, बी। सो आप लिख सकते हो आफ्टर।
So A plus B plus C is equal to zero और A is equal to B is equal to C, so hence proved. यही हमें इसमें प्रूव करना था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस टाइप के क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में काफी टाइम पूछे गए हैं। संभावना बनी, संभावना इस क्वेश्चन की भी, तो नोट कीजिए इसे। ये आपका solution था इस क्वेश्चन का। प्रूव क्या करवा, सो क्या करना था हमें, A plus B plus C is equal to zero और A is equal to B is equal to zero. तो नोट कीजिए इसे। डिटर्मिनेंट आपको गिवन है एक्स प्लस ए एक्स और एक्स, फर्स्ट कॉलम ये है, सेकंड कॉलम आपका गिवन है x, x plus A and x, third column आपका गिवन है एक्स, एक्स और x plus A is equal to zero, is equal to क्या है, जीरो। और यहां कंडीशन ये भी दे रखी है कि ए नॉट इक्वल टू क्या है, जीरो, ये कंडीशन है। ध्यान दीजिए, इसका हम solution करेंगे। तो फ्रेंड इसका solution करेंगे हम, ध्यान दीजिए। तो मैं यहां ऑपरेशन यूज करता हूं फोर, ऑपरेशन मैं यहां पर यूज करूंगा for R one, four R one, R one plus R two plus R three. ये ऑपरेशन आपने यूज किया, क्या है ध्यान दीजिए, x plus A plus x plus x, x plus x plus A plus x, फिर x plus x plus x plus A is equal to zero भी चल रहा है, ध्यान रखना, इज इक्वल टू क्या चल रहा है, जीरो। सेकंड जो एलिमेंट और थर्ड एलिमेंट है लिख दो, एक्स प्लस ए और x, x x plus A. अब ध्यान दे फ्रेंड, ऑपरेशन आपने यूज किया तो अब आपके पास डिटर्मिनेंट में क्या बना, three x plus A, three x plus A, three x plus A, ये बना हमारे पास डिटर्मिनेंट में। सेकंड रो के एलिमेंट आप लिख दीजिए x, x plus A, x, x x और एक्स प्लस ए।
अब इसके बाद में देखिए फ्रेंड क्या आ रहा है हमारे पास, इक्वल टू में जीरो चल रहा है। आप यहां से जो है डिटर्मिनेंट जो दिया हुआ है उस डिटर्मिनेंट से आप कॉमन लोगे, three x plus a common from R one. R one से क्या कॉमन लिया आपने, three x plus a common लोगे तो क्या आएगा हमारे पास, ध्यान देना, three x plus a common equal to zero चल रहा है, डिटर्मिनेंट में आ गया वन वन और वन, मतलब फर्स्ट के रो के तीनों एलिमेंट वन वन आ गए। फिर एक्स है, एक्स, एक्स प्लस ए और x, x, x plus a. अब आपको क्या करना फ्रेंड, ऑपरेशन यूज कर लेना। अब आपने एक ऑपरेशन लगाया आर वन के लिए, R one plus R two plus R three. अब आप लगाओगे four C one, C one minus C two and C two, C two minus C three. ये ऑपरेशन आप यूज करोगे तो क्या आएगा, थ्री एक्स प्लस ए, तो C one minus C two, one minus one, C one minus C two, C one minus C two, C two minus C three, one minus one, x plus a minus x, x minus x minus a, one, x और एक्स प्लस ए। ये आपने ऑपरेशन यूज किया। तो ये ऑपरेशन यूज करने के बाद में आप क्या करोगे, इसको सोल्व करोगे, ये आपके पास कैंसिलेशन हो जाएगा। यहां पर कैंसिलेशन होने के बाद में इस साइड आया आपके पास जीरो चल रहा था, थ्री एक्स प्लस ए, ये एक फैक्टर था जो कॉमन था आपके पास। अब इन साइड में क्या रहा, जीरो माइनस ए जीरो, फिर यहां पर क्या रहा, जीरो प्लस ए और माइनस ए, यहां पर क्या रहा, one x x plus a. अब आप क्या करोगे फ्रेंड, इसका एक्सपेंशन करोगे। क्या करोगे, इसका एक्सपेंशन करेंगे हम। तो एक्सपेंशन देखो आप आर वन के रेस्पेक्ट भी कर सकते हो और आर सी वन के रेस्पेक्ट में भी। Now on expansion with respect to R one, तो क्या आएगा friend, zero is equal to three x plus a, expansion करोगे तो जीरो माइनस जीरो प्लस वन, इसकी रो और कॉलम को डिलीट कर दो, प्लस का ए स्क्वायर माइनस जीरो, ठीक है। अब इसको सोल्व करोगे तो क्या आएगा आपके पास, three x plus a into में क्या आ गया, a square is equal to zero.
अब आप क्या करोगे, कंपेयरिंग करोगे। एंड सेकंड फैक्टर क्या है, three x plus a is equal to zero, three x is equal to minus का ए और x is equal to minus का ए बाई थ्री। तो ये इक्वेशन आ जाएगी जिसका आपको solution करना था। solution के बाद में x is equal to क्या आ जाएगा, माइनस ए बाई थ्री। तो ये क्वेश्चन था और इस क्वेश्चन का आपको जो solution था वो इस टाइप से करना है। तो नोट कीजिए, आपको यहाँ गिवन था a not equal to zero और x का वैल्यू निकालना था, x का वैल्यू आ गया हमारे पास माइनस ए बाई थ्री, वही फाइंड करना था। तो आपने ऑपरेशन यूज करके इसको सोल्व किया। नोट करें कौन कौन सी भाई, ध्यान दो यहाँ पर, two by x plus three by y, two by x plus three by y plus ten by z equals to four है। इसको एक नंबर दे देना। सेकेंड इक्वेशन आपको क्या दी हुई है, four by x minus six by y, minus six by y और plus five by z equals to one है। थर्ड इक्वेशन दी हुई है six by x plus nine by y और minus twenty by z equal to क्या गिवन है, टू है। ये इक्वेशन आपको गिवन है। अब आपने solution of system of equation वाले पोर्शन में 4.6 में आपने एक मैट्रिक्स मेथड पढ़ा था, उस मैट्रिक्स मेथड की हेल्प से इनको सोल्व करेंगे। बट इसमें देखो फ्रैक्शन वाली फॉर्म में दिए हुए एक्स वाई और जेड, तो आप यहां क्या करोगे, मान लेना, माना लेट करना आप लोगों को यहां पर, let one upon x is equal to u, one upon y is equal to v and one upon z is equal to w। In variable को आपने क्या कर लिया, चेंज कर लिया लेट करके। तो आप लिखोगे नाउ क्या आएगा बेटा, two u plus three v plus ten w is equal to four, equation number four. फिर four u minus six v plus five w is equal to one, six u plus nine v minus twenty w is equal to two. अब ये क्या हो गई भाई, लीनियर इक्वेशन जो है कन्वर्ट कर लिया आपने। कन्वर्ट करने के बाद में आप यहां से ए बी सी वाली मैट्रिक्स यहां शो करोगे। नाउ मैट्रिक्स ए क्या होगी भाई बताओ, मैट्रिक्स ए में क्या होंगे, जो यू वी डब्ल्यू के जो कोफिशिएंट है वो लिखेंगे।
तो क्या आएगा? Two three ten four minus six five six nine minus twenty and x is equal to U V W and B is equal to four one two. अब यहां पर आप क्या करोगे? मैट्रिक्स मेथड यूज करोगे। क्या यूज करोगे भाई? Matrix method. By using matrix method. तो मैट्रिक्स मेथड क्या था फ्रेंड हमारा? A x equal to B. तो लिखिए ए वाला matrix two four six three minus six nine ten five minus twenty, और ये आ गया हमारे पास एक्स वाला यू वी ओ डब्ल्यू। बी का जो मैट्रिक्स है वो क्या है भाई हमारे पास? फोर वन और टू। ये हमने यहां पर लिख दिया। अब ये नोट करने के बाद में आप क्या लिखते हो? So A x equal to B वाली फॉर्म में आ गया, then x is equal to क्या आ गया? ए इनवर्स इंटू बी। इसको आप इक्वेशन नंबर सेवन दे देना। क्लियर? अब आपको क्या करना है? डिटरमिनेंट मैट्रिक्स जो ए है उसका आपको क्या करना है? डिटर्मिनेंट में शो करके उसका डिटर्मिनेंट फाइंड करना है। अगर सिस्टम जो है कॉन्सिस्टेंट होगा, कब होगा? जब determinant of A not equal to zero आएगा। और इनकॉन्सिस्टेंट कब होगा? जब determinant of A equal to zero आएगा। तो इनकॉन्सिस्टेंट होता है तो हम क्या करते हैं बेटा कि आप वहां जो आपके पास वेरिएबल है वो फाइंड नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि ए इनवर्स एग्जिस्ट नहीं होता वहां। और कंसिस्टेंट सिस्टम में क्या होता है, आप डिटर्मिनेंट का value not equal to zero आता है तो वहां आप ए इनवर्स एग्जिस्ट कर सकते हो। ए इनवर्स एग्जिस्ट होगा तो आप यू, जो आपके पास वेरिएबल एक्स वाई और जेड वो फाइंड कर सकते हो। तो आप यहां पर सोल्व करेंगे। ए इक्वल टू आपको डिटर्मिनेंट मैट्रिक्स जो दिया हुआ है two four six three minus six और nine ten five four minus twenty. इसका डिटर्मिनेंट आप फाइंड कर लो, क्या आएगा? Two four six three minus six nine ten five four minus twenty. तो इसका डिटर्मिनेंट क्या आएगा भाई, ध्यान दो। Determinant of A equal to expansion कर दो, इसकी रो और कॉलम को डिलीट कर दो। ट्वेंटी सिक्स का कितने होते हैं? One twenty minus forty five.
फिर माइनस थ्री, रो और कॉलम को डिलीट करें, माइनस का एट्टी, माइनस का थर्टी, प्लस टेन, इसकी रो और कॉलम को डिलीट करें, थर्टी सिक्स और प्लस के थर्टी सिक्स। ये हमने इसका एक्सपेंशन कर लिया डिटर्मिनेंट का। फर्स्ट वाले एलिमेंट के रेस्पेक्ट में किया तो इसको मल्टीप्लाई किया और इसको मल्टीप्लाई किया। सेकंड वाले के रेस्पेक्ट में इसकी रो कॉलम को डिलीट किया, इसको मल्टीप्लाई किया और इसको मल्टीप्लाई किया। थर्ड वाले के रेस्पेक्ट में करेंगे तो इसकी रो और कॉलम को डिलीट करेंगे, इसको मल्टीप्लाई कर दिया और इसको मल्टीप्लाई कर दिया। अब इसे सोल्व करें, टू इंटू कितना आएगा बताओ, seventy five minus three into minus one hundred ten plus ten into seventy two. Solve करें भाई, ये वन फिफ्टी हो गया, माइनस माइनस प्लस थ्री थर्टी, फिर प्लस सेवन ट्वेंटी। अब इसको ऐड करो कितना आएगा, ऐड करो इनका, इनका एडिशन कितना आएगा, क्या आएगा? अच्छा कंप्लीट आएगा क्या? तो ये आ गया not equal to zero, then system is consistent, then A inverse is exist. अब ए इनवर्स एग्जिस्ट होगा तो क्या करोगे आप, ध्यान दो भाई, एडजॉइंट ऑफ ए निकालेंगे। Now adjoint of A equal to A I J to the whole transpose, तो adjoint of A is equal to, बताओ भाई, फर्स्ट जो आपके पास रो है उसके एलिमेंट क्या आएंगे, वो यहां से निकालोगे आप, सेवेंटी फाइव, फिर यहां से माइनस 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 प्लस one hundred ten, फिर यहां से सेवेंटी टू और इसका ट्रांसपोज। ठीक है, अब सेकंड वाली रो से निकालिए आप, इस की रो और कॉलम को डिलीट कर दो, कितना आएगा? हाँ भाई, सिक्सटी माइनस नाइन्टी कितना आएगा, माइनस का सिक्सटी और प्लस का नाइन्टी, तो कितना आएगा भाई यहां से इसका निकालने अपन रो और कॉलम को डिलीट किया तो आपके पास कितना आया भाई, इसकी रो और कॉलम को डिलीट किया तो 23 जा आपके पास कितना आया 60 और माइनस के 9 10 जा 90, तो कितना आया आपके पास में 150 आया। लेकिन साइन किसका है यहां पर, नेगेटिव, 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 पॉजिटिव। फिर यहां से इसका निकालो, रो और कॉलम को डिलीट कर दो, यहां से कितना आया माइनस का 40 और माइनस का 60, कितना आया 100 माइनस का, तो ये माइनस का 100 आ जाएगा। इसका निकालो, रो और कॉलम को डिलीट कर दो, 18 माइनस के 18, भाई माइनस का प्लस का तो आपके पास कितना है 18 और माइनस का कितना है 18, तो जीरो हो गया। फिर इसका निकालें, रो और कॉलम को डिलीट कर दो, 15 और प्लस के कितने आए 60, 45, भाई ये तो कितना है 15 और प्लस के कितने आए 60, तो कितना आया 75। साइन किसका है भाई, नेगेटिव आया पॉजिटिव वहां, तो ये 75। इसका निकालो, रो और कॉलम को डिलीट कर दो, 5 टू जा 10 और माइनस का 4 10 जा 40, तो माइनस का 30 आया, प्लस का 30। इसकी रो और कॉलम को डिलीट कर दो, माइनस के 12 और माइनस के 12, माइनस के 24, साइन क्या होता है यहां पर पॉजिटिव, तो कितना आएगा। ये हमने इसका एडजॉइंट फाइंड करने के लिए ए आई जे मतलब जो आपका कोफैक्टर है वो फाइंड कर लिया। So adjoint of A equal to क्या आएगा, अब इनका ओल्ड ट्रांसपोज ले लीजिए आप, 75 110 72 150 माइनस 130, जीरो है क्या, ये जीरो करेंगे आप यहां पर, है ना, हाँ ये जीरो है, 75 30 माइनस 24, ये हमने फाइंड कर लिया। तो एडजॉइंट आपने फाइंड कर लिया और डिटर्मिनेंट आपने फाइंड कर लिया। सो आप लिखोगे then x equal to A inverse B था आपके पास, x equal to U V और डब्ल्यू, डिटर्मिनेंट कितना आया भाई आपके पास में इसका 112। ए इनवर्स आपने फाइंड कर लिया यहां से। भाई ए इनवर्स कब फाइंड होगा, जब आप यहां से क्या करोगे एडजॉइंट, इसको आप फॉर्मूले में रखो, मैंने यहां पर डायरेक्ट रख दिया। भाई A inverse is equal to क्या होता है, one upon determinant of A into adjoint of A. तो आप यहां से फाइंड करना चाहो तो आप डायरेक्ट भी लिख सकते हो, अदरवाइज आप एक बार इस पोर्शन को आप रहने दें।
इस साइड में आप जो है इसका ए इनवर्स फाइंड कर लें, तो A inverse equal to one upon determinant of A into adjoint of A. तो ए इनवर्स इक्वल टू कितना आएगा, one hundred one upon twelve hundred, और ये आएगा seventy five one hundred ten seventy two one hundred fifty minus hundred zero seventy five और थर्टी माइनस ट्वेंटी फोर, ये आ गया। अब ये पुट कर दीजिए आप यहां पर, तो क्या आएगा one hundred one upon twelve hundred और ये आ गया seventy five one hundred ten seventy two one fifty minus hundred zero seventy five thirty minus twenty four. B वाले डिटर्मिनेंट क्या थी आपके, बी वाले मैट्रिक्स क्या थी भाई आपके पास में, बी का मैट्रिक्स क्या था हमारे पास में, फोर वन टू, तो ये रख दीजिए आप यहां पर फोर वन और टू। अब इसके बाद में क्या करोगे फ्रेंड, आप इसको एक बार मल्टीप्लाई कर लें दोनों जो मैट्रिक्स आपके पास, ये आपके पास one upon twelve hundred as it रहेगा। हाँ भाई इसको मल्टीप्लाई करो फोर से, कितना आएगा थ्री हंड्रेड, इसको मल्टीप्लाई करें प्लस वन फिफ्टी, इसको इससे मल्टीप्लाई करें वन फिफ्टी, फिर इसका इससे मल्टीप्लाई करो भाई कितना आएगा फोर हंड्रेड फोर्टी माइनस हंड्रेड और प्लस सिक्सटी, फिर इसको इससे मल्टीप्लाई करें कितना आएगा फोर से मल्टीप्लाई करना सेवेंटी टू को, फिर इसका इससे मल्टीप्लाई प्लस का जीरो, ये माइनस का फोर्टी एट। सोल्व कर लें फ्रेंड, वन अपॉन ट्वेल्व हंड्रेड, इनका ऐड करो कितना आ गया, इसका ऐड करो कितना आया, इसका एडिंग और इसका एडिंग कितना आया, और इज इक्वल टू क्या था हमारे पास you we और डब्ल्यू। अब इसको डिवाइड कर दो, क्या करोगे इसको डिवाइड कर दो तो क्या आएगा भाई six hundred divide by twelve hundred, four hundred divide by twelve hundred, two forty divide by twelve hundred. तो ये जीरो कैंसिल हो जाएगा, ये इससे कैंसिल हो जाएंगे, ये इससे कैंसिल हो जाएगा। अब कैंसिलेशन करने के बाद में आपके पास जो वैल्यू आई क्या आई भाई, यू वी और डब्ल्यू इज इक्वल टू क्या है भाई, ध्यान दो, वन अपॉन टू और वन अपॉन थ्री, और यहां कितना आया?
24 को 120 से डिवाइड करोगे वन अपॉन फाइव ये आया। बट आप यहां u equal to क्या था, one upon x is equal to कितना आया, वन अपॉन टू। सो आप इनको क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो x इक्वल टू कितना आ गया, टू। फिर v इक्वल टू क्या था, one upon y equal to one upon three, y equal to कितना आया। फिर w इक्वल टू था one upon z equal to one upon five, z equal to five आ जाएगा। तो ये आपके पास इसका solution इस टाइप से करोगे आप। ये क्वेश्चन है। तो फ्रेंड ये था हमारा आज का टॉपिक, miscellaneous के जो क्वेश्चन थे वो फोर की जितनी भी एक्सरसाइज थी उनके मिक्सिंग क्वेश्चन आते हैं इसमें। तो हमारे चैनल को friends and student like share और सब्सक्राइब कर दें और लगातार हमारे वीडियोज को देखते रहें और कमेंट बॉक्स में जाके आप कमेंट अवश्य करें। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट क्लास में। Thank you.